हेलो गाइस, वेल्थ EXPRESS में आपका हार्दिक स्वागत है। गाइस, आज मैं आपके लिए चार breakout stocks लेके आया हूँ जो आप कल कल यानी कि 23 सितंबर 2022 को वर्ल्ड लेवल पे मिलते हैं तो आप उसमें एंट्री कर सकते हो। तो गाइस, ऐसे मैंने प्रॉमिस किया था आपकी अपने हर मतलब वीक में एक दिन ऐसा ऑप्शन सेलिंग के बारे में वीडियो बनाएंगे जो जैसे कि वीकली एक्सपायरी होती है निफ्टी में, उसके रिगार्डिंग अपने बनाते हैं। तो आपको पता होगा प्रीवियस में अपने बनाया था 13 सितंबर को एक वीकली ऑप्शन स्ट्रेटेजी के ऊपर वीडियो बनाया था। तो आज उसमें अपने प्रॉफिट बुक किया, उसका वीडियो मैंने डाल दिया, उसमें चार पाँच हज़ार का प्रॉफिट बुक हुआ है। मैंने ट्विटर और टेलीग्राम पे भी पोस्ट करके बताया था। तो इसमें सिक्योर इनकम होती है, बहुत हाई चांस होते हैं। आपने देखा होगा जब अपने पोजीशन बनाई तब निफ्टी चल रही थी, 13 सितंबर की बात कर रहा हूँ, तब निफ्टी चल रही थी अठारह हज़ार अठारह हज़ार अस्सी के आसपास चल रही थी। वहाँ से निफ्टी में कितना शार्प फॉल आया था, दो तीन दिन में निफ्टी सत्रह हज़ार चार सौ तीस का भी लो मारा था। तब अपने लॉस दिखा रहा था, लेकिन अपना जो वाइड रेंज था 1200 पॉइंट था, नीचे अपना ब्रेक इवन पॉइंट था 18,450 का और ऊपर था सॉरी नीचे 17,450 का और ऊपर अठारह हज़ार चार सौ पाँच सौ के करीब था। तो उसी बीच में आज निफ्टी ने क्लोज दिया है तो अपने उसमें प्रॉफिट बुक हुआ है। और उसके अलावा भी नेक्स्ट यानी कि 29 सितंबर का भी मैंने ऑप्शन सेलिंग का एक वीडियो बनाया है, तो आप जाके देख सकते हो, तो आपको इसमें समझ में आ जाएगा कि मैंने कौन से कौन से स्ट्राइक प्राइस पे अपने ऑप्शन सेलिंग किया है। तो बहुत हाई चांस होता है कि आप इसमें से विनिंग करके बाहर निकलो। इसमें क्या है कि ये जो बना है स्ट्राइक प्राइस, इसमें क्या है कॉल रेशियो स्प्रेड है, यानी कि कॉल रेशियो में क्या है कि निफ्टी नीचे अगर यहाँ से 10-20% या तो निफ्टी जीरो भी हो जाएगी तो भी आपको प्रॉफिट होगा, और ऊपर की साइड अपना व्यू है बियरिश, यानी कि नीचे की साइड व्यू है, लेकिन निफ्टी अपने व्यू के अगेंस्ट जाती है, अगर 400-500 पॉइंट भी उल्टा जाती है तो भी अपने प्रॉफिट में रहेंगे। यानी आप ऊपर जाएगी निफ्टी तो भी प्रॉफिट में रहोगे, नीचे जाएगी तो प्रॉफिट में रहेगा, यानी कि बहुत हाई चांस है कि 89% चांस है कि आप इसमें से प्रॉफिट लेके निकलो। निफ्टी का ब्रेक इवन पॉइंट आ रहा है 18,180 का करीब आ रहा है, तो आप कैलकुलेट कर सकते हो। अभी निफ्टी चल रही है करीब 17,600 के आसपास चल रही है, तो आपको कैलकुलेट करना है कि यहाँ से आराम से 600 पॉइंट की रेंज मिल रही है आपको ऊपर की साइड, यानी कि आपका व्यू गलत होगा तो भी आप मार्केट से पैसे कमा सकते हो, क्योंकि आने वाली एक्सपायरी 7 दिन में ही हो जाएगी, तो ऐसा जरूरी नहीं कि निफ्टी 2 दिन में ही वो लेवल क्रॉस कर जाए। तो बहुत हाई चांस है कि आप मार्केट से पैसे कमा सको। तो ये जाके वीडियो देख सकोगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि प्रीवियस का भी मैंने इसमें एक्सप्लेन किया है और 29 सितंबर का भी बताया है। तो जो लोग ऑप्शन सेलिंग करते हैं वही करो, अगर जिसको पता नहीं चलता वो अवॉइड भी कर सकते हैं। तो अभी अपने कल के परफॉर्मेंस देख लेते हैं, यानी कि 22 सितंबर के परफॉर्मेंस देख लेते हैं। 22 सितंबर में क्या हुआ था, कैंपस दिया था 583 के ऊपर बाय बोला था, स्टॉक ने अच्छा हाई भी मारा था। आज देखोगे तो 603.8 पे अभी बंद हुआ है, लेकिन कैंपस में क्या बोला था, सिमेट्रिकल ट्रायंगल breakout पॉसिबल है। कल का वीडियो देखोगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि कहाँ पे बाय बोला था, और बहुत अच्छे से कैंपस ने ऊपर की साइड प्रॉफिट देखोगे तो मैं आपको बता देता हूँ, 2 घंटे की कैंडल के ऊपर अपने देखो यहाँ पे बाय बोला था, ये जो breakout दिख रहा है आपको, इसके हाई के ऊपर बोला था कि ऊपर की साइड अच्छे से रैली दिखाएगा और 583 का आज जैसे लेवल क्रॉस किया तो देखोगे तो आज पूरे दिन मार्केट डाउन था, लेकिन अपने स्टॉक ने आउट परफॉर्म किया और अच्छे से ऊपर 609 का भी हाई मारा था। तो बहुत हाई चांस होते हैं अपने जो स्ट्रेटजी होती है बहुत अच्छे से काम करती है, लेकिन आपको डिसिप्लिन के साथ ट्रेड करना पड़ेगा। तो कैंपस ने बहुत अच्छी रैली दिखाई। उसके बाद चोलामंडलम फाइनेंस भी बोला था ओपन प्राइस पे बाय करना है, 765 के आसपास ओपन हुआ था, 784 पे अभी क्लोज दिया, वो उसने भी अच्छा परफॉर्मेंस दिया। मझगांव डॉक ने भी ओपन प्राइस चार सौ चौपन थी, वहाँ पे बाय बोला था, 460 पे क्लोजिंग दिया, वो भी बहुत अच्छे से रैली दिया। और टीटी के प्रेस्टिक क्या बोला था, बाय ऑन डिप करना है, अगर नीचे आता है तभी बाय करना है, लेकिन 985 का लेवल आज आया ही नहीं था और फिर स्टॉक ऊपर चला गया, तो उसको मैंने लिखा है नॉट एक्टिव, यानी कि अपना बाय कॉल एक्टिव नहीं हुआ। तो ये आज के परफॉर्मेंस हो गए। तो आज देखा होगा कि मार्केट में गिरावट आई है तो भी स्टॉक ने बहुत अच्छे से परफॉर्मेंस दिया। तो अभी मैं आपको कल के यानी कि 23 सितंबर के चार स्टॉक बताऊंगा। उसमें पहले स्टॉक का नाम रहेगा BEL। BEL को आपको बाय करना है। बाय करने के मैं आपको लॉजिक समझा देता हूँ। तो प्योरली price action के हिसाब से अपने इसको बाय करेंगे। देखो गाइस, अपने क्या करते हैं नॉर्मली आपको जो रेगुलर वीडियो देखते हैं अपने तीन चार सेटअप फॉलो करते हैं। पहला है रेसिस्टेंस बिकम सपोर्ट, दूसरा है ट्रेंड लाइन का सपोर्ट, तीसरा कौन सा सिमेट्रिकल ट्रायंगल breakout होता है, या तो चौथा होता है बाय डिप विद Adx. ये तीन चार सेटअप है। अपने क्या करते हैं, मैं उसमें कोई स्टॉक ढूंढने का ट्राई करता हूँ, अगर उसमें आता है तो मैं आपको बताता हूँ। तो ज़्यादा कंफ्यूजन होने की बात नहीं है कि अगर आप रेगुलर वीडियो देखोगे तो आपको ये सेटअप समझ में आ जाएगा और आप भी अपना मार्केट एनालिसिस खुद से कर सकते हो। तो डेली चार्ट के ऊपर अपने क्या करेंगे, एनालिसिस करेंगे। स्टॉक का नाम है BEL, तो इसको क्यों बाय करना है उसके पीछे का लॉजिक समझा देता हूँ। ट्रेंड लाइन का सपोर्ट है, buy on dip with Adx है। ट्रेंड लाइन का सपोर्ट यानी कि डेली चार्ट में ध्यान से देखोगे तो स्टॉक यहाँ पे कर क्या रहा था, ट्रेंड लाइन का सपोर्ट ले रहा था, यहाँ पे भी ट्रेंड लाइन का सपोर्ट लिया और प्रीवियस डे यानी कि कल देखोगे तो ट्रेंड लाइन का सपोर्ट लिया था। तो ट्रेंड लाइन का सपोर्ट के हाई के ऊपर नॉर्मली लॉजिकली बाय बनता है। तो आज देखोगे तो स्टॉक ने ट्रेंड लाइन के सपोर्ट का प्रीवियस जो सपोर्ट कैंडल थी उसका हाई ब्रेक करके ऊपर गया था और अभी यहाँ पे क्लोज दिया है, यानी कि रिवर्सल कंफर्मेशन मिल गया है। ये जो लो मारा था वो आपका स्टॉप लॉस हो जाएगा। ये करीब 107 था और आज का लो था 107.40 का था, यानी कि कॉल अभी भी एक्टिव है। तो आप इसको अभी बाय कर सकते हो क्योंकि अपने को रिवर्सल सिग्नल मिल चुका है। सपोर्ट कैंडल के हाई के ऊपर भी स्टॉक ने ट्रेड किया था आज। और दूसरा मेन रीजन आपको पता है, जब भी Adx की वैल्यू 25 के ऊपर होती है और williams are की वैल्यू माइनस अस्सी आती है तो आपको क्या पता है कि जो पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो ये दो इंडिकेटर यूज करते हैं, आप ध्यान में रख सकते हो। तो ये क्या होता है, स्टॉक का लास्ट स्विंग होता है, स्टॉक ऐसे रिवर्स मार के ऊपर जाने के लिए रेडी होता है। तो दो दो कंफर्मेशन मिल रहा है कि ये स्टॉक का लास्ट स्विंग हो सकता है और इसका हाई के ऊपर भी आज ट्रेड किया था, यानी कि कंफर्मेशन मिल चुका है, तो ये अपना स्टॉप लॉस हो जाएगा और अभी कल ओपन प्राइस पे आप इसको बाय कर सकते हो।
तो BEL अभी CMP कितना 110 है, तो कल ओपन प्राइस पे ही बाई करना है, 109 पे ओपन होता है, 111 पे ओपन होता है, कहीं पे भी आप बाई कर सकते हो। लेकिन इतना ध्यान रखना है कि अपना स्टॉप लॉस जैसे कि क्लोजिंग प्राइस कितना 110 है, अगर कल स्टॉक समझो कि 113-14 पे ओपन हो जाता है तो आप अवॉइड कर सकते हो। एक परसेंट के अंदर ओपन होना चाहिए और नीचे ओपन होता है तो चलता है, लेकिन उससे क्या है कि रिस्क रिवॉर्ड चेंज हो जाएगा। समझो कि 114 पे ओपन होता है, वहीं पे आप बाई कर लोगे तो फिर रिस्क रिवॉर्ड चेंज हो जाएगा। इसलिए आपको वेट करना है कि 110 यानी कि 110 प्लस एक परसेंट काउंट करना है, यानी कि 111, 111.20 30 पे ओपन होता है, वहाँ पे बाई कर सकते हो। तो स्टॉप लॉस लगाना है 107 का स्टॉप लॉस लगाना है, यानी कि जो सपोर्ट कैंडल लिया था लास्ट स्विंग हो सकता है, वो आपका फाइनल स्टॉप लॉस हो जाएगा और यहाँ से स्टॉक ऊपर जाने के लिए रेडी है। तो टारगेट ऊपर की साइड देखोगे तो 120 और 125 के आ सकते हैं, टाइम पीरियड है एक से सात दिन का। तो गाइज अभी आप सोच रहे होंगे कि मैंने ऑप्शन सेलिंग में तो बोला है कि निफ्टी बियरिश व्यू रह सकता है नीचे की साइड, तो उसका मेरा मतलब ऐसा नहीं कि निफ्टी यहाँ से 10-20 परसेंट नीचे गिर जाएगी। मे बी कल परसों निफ्टी थोड़ा 100-200 पॉइंट ऊपर जाके फिर नेक्स्ट वीक नीचे आ जाए। यानी कि अपना जो सेलिंग की बात कर रहा हूँ, ऑप्शन सेलिंग में अपना जो ब्रेक इवन है अठारह हज़ार एक सौ पचास, एक सौ अस्सी का, उसके ऊपर नहीं जाएगी, वो मेरा व्यू है। मे बी निफ्टी ऐसे 200-300 पॉइंट ऊपर क्लोज दे आने वाले वीक में, तो भी अपने उसमें तो प्रॉफिट में ही रहेंगे और अपने जो बाय कॉल दे रहे हैं उसमें भी अपने प्रॉफिट में रहेंगे। और ऐसा भी जरूरी नहीं कि अपने जो बाय कॉल दिए और निफ्टी नीचे जाएगी तो ये सारे स्टॉक नीचे ही जाएंगे। आज का ही एग्जाम्पल ले लो, निफ्टी में गिरावट आई तो भी अपने बाइंग कॉल वाले स्टॉक अच्छे से परफॉर्मेंस दिया। तो आप वो सब मत सोचो कि मैंने सेल बोला यानी कि निफ्टी में अभी यहाँ से सेल है तो सारे स्टॉक अभी सेल करने पूरे वीक, उसका ये मतलब नहीं है। आप स्टॉक स्पेसिफिक अप्रोच रखोगे तो मार्केट से पैसे कमा सकते हो। इंडेक्स को आपको भूल जाना है, इंडेक्स अपना काम करेगा, स्टॉक इंडिविजुअली अपना काम करेंगे, तो वो भी आपको ध्यान में रखना है। तो BEL को आपको बाय करना है ओपन प्राइस पे कल, तो ये अपना पहला स्टॉक होगा BEL को जिसको आप बाय कर सकते हो। दूसरा स्टॉक है GMM PFAUDLER। GMM PFAUDLER को आपको फिर से बाय करने का ट्राई करना है। पहले भी आपने इसको दिया था लेकिन कॉल एक्टिव नहीं होता। तो डेली चार्ट के ऊपर एनालिसिस करेंगे, स्टॉक का नाम है, यहाँ पे देख सकते हो GMM PFAUDLER स्टॉक का नाम रहेगा। तो बाय करने का रीजन क्या है कि ट्रेंड लाइन का सपोर्ट है, buy on dip with Adx है। तो ध्यान से देखोगे तो ट्रेंड लाइन का सपोर्ट डेली चार्ट में स्टॉक यहाँ पे सपोर्ट ले रहा था, यहाँ पे भी सपोर्ट लिया, यहाँ पे भी सपोर्ट लिया और यहाँ पे भी प्रीवियस डे देखोगे तो सपोर्ट लिया था और उसका जो सपोर्ट कैंडल था उसके हाई के ऊपर भी स्टॉक ने आज ट्रेड किया था। भले अभी नीचे चल रहा है लेकिन ट्रेड किया था, यानी कि कॉल लॉजिकली आपका एक्टिव हो चुका है और उसका ये जो सपोर्ट कैंडल है वो आपका क्या हो गया, स्टॉप लॉस हो गया। स्टॉक आपका कॉल एक्टिव हो चुका है तो आप इसको कभी भी बाय कर सकते हो। तो GMM PFAUDLER को आपको कब बाय करना है। दूसरा रीजन देखोगे तो buy on dip with Adx। आपको प्रीवियस स्टॉक में भी बोला कि जब भी Adx की वैल्यू 25 के ऊपर होती है, williams आर की वैल्यू माइनस अस्सी आती है, तो वो क्या होता है, स्टॉक का लास्ट स्विंग होता है, स्टॉक यहाँ से रिवर्स मार के ऊपर जाने के लिए रेडी होता है। तो अपना कॉल ऑलरेडी एक्टिव हो चुका है तो इसको आपको कंडीशनल बाइंग नहीं करनी। स्टॉक का नाम यहाँ पे देख सकते हो GMM PFAUDLER स्टॉक का नाम है। CMP कितना है 1910.45 है। तो कल आपको ओपन प्राइस पे ही बाय करना है, 1830 का स्टॉप लॉस लगाना है, आपको वो भी ध्यान में रखना है। स्टॉप लॉस यहाँ से थोड़ा दूर है लेकिन उसका ये मतलब नहीं होगा कि स्टॉक खराब है, आपको रिस्क रिवॉर्ड देखना है।
अगर आपको स्टॉप लॉस दूर रख लगता है यहाँ से तो आप क्वांटिटी कम ले सकते हो, यानी कि रिस्क रिवॉर्ड आपके हिसाब से, यानी कि पर ट्रेड आप कितना रिस्क लेना चाहते हो उसके हिसाब से क्वांटिटी आगे पीछे कर सकते हो। टारगेट बहुत अच्छा है, देखोगे तो दो हज़ार दो इक्कीस का टारगेट है, 1910 अभी चल रहा है, यानी कि यहाँ से स्टॉक 190 पॉइंट की रैली दिखा सकता है और आपका स्टॉप लॉस कितना आएगा, 80 पॉइंट का आएगा। तो रिस्क रिवॉर्ड के हिसाब से भी बहुत बहुत बढ़िया और टाइम पीरियड एक से सात दिन का लग सकता है। तो दूसरा स्टॉक हो गया GMM PFAUDLER, जो यहाँ से ऊपर जाने के लिए रेडी है, कॉल ऑलरेडी एक्टिव हो चुका है। अभी मैं आपको तीसरा स्टॉक बताऊंगा जिसका नाम है DATA PATTERNS। DATA PATTERNS को भी बाय करना है, बाय करने का इसमें भी मैं आपको लॉजिक समझा देता हूँ। डेली चार्ट के ऊपर इसमें भी एनालिसिस करेंगे। स्टॉक का नाम यहाँ पे देख सकते हो, DATA PATTERNS स्टॉक का नाम है। तो इसको बाय करने का लॉजिक क्या है, रेसिस्टेंस बिकम सपोर्ट। तो डेली चार्ट में आप ध्यान से देखोगे तो स्टॉक ऊपर जा रहा था, दो दिन के बाद रिजेक्शन मारा, फिर से ऊपर जाके क्लोज, लेकिन यही एरिया में दिया, फिर से ऊपर गया लेकिन क्लोज यहाँ पे दिया, फाइनली breakout देके ऊपर गया, ऊपर जाने के बाद रिटेस्ट करने यहाँ पे आया और यहाँ पे भी रिटेस्ट किया। तो ये स्टॉक का पहले तक क्या था, सप्लाई जोन था, ये स्टॉक का क्या हो गया, डिमांड जोन हो गया, पहला रीजन। दूसरा रीजन आप इसको ऐसे भी बोल सकते हो कि ये breakout है और ये रिटेस्ट कैंडल है। तो रिटेस्ट कैंडल के हाई के ऊपर नॉर्मली बाय बनता है, तो स्टॉक ने आज देखोगे तो जो रिटेस्ट कैंडल थी यानी कि ये प्रीवियस कैंडल थी उसका भी हाई ब्रेक करके ऊपर क्लोज दिया है। तो एक कंफर्मेशन मिल चुका है, breakout हो चुका है, रिटेस्ट भी हो चुका है और रिटेस्ट कैंडल के हाई के ऊपर भी स्टॉक ने अच्छे से क्लोज भी दिया है। तो अभी आपको स्टॉक को करना क्या है, आपको बाय करना है। उसके पीछे का दूसरा लॉजिक क्या है कि स्टॉक को देखोगे तो ट्रेंड लाइन का यहाँ पे सपोर्ट मिल रहा था, यहाँ पे भी देखोगे तो ट्रेंड लाइन का सपोर्ट मिला था और स्टॉक ने आज अच्छे से ट्रेंड लाइन का भी सपोर्ट लिया है, डिमांड जोन थी, दोनों एक ही एरिया में आ रहे थे, स्टॉक ने अच्छे से ग्रीन कैंडल बना के ऊपर क्लोज दिया, यानी कि ऑलरेडी कंफर्मेशन मिल चुका है, स्टॉक यहाँ से रिवर्स मार के ऊपर जाने के लिए रेडी हो चुका है। तो DATA PATTERNS आपको करना क्या है, अभी कितना चल रहा है, बाईस सौ सत्ताईस पॉइंट पाँच पैसा चल रहा है। आप यहाँ पे मत देखो, यहाँ पे चार्ट अपडेट रात को बारह बजे के बाद होता है, आपको क्लोजिंग प्राइस मैंने लिखा है यहाँ पे बाईस सौ सत्ताईस पॉइंट पाँच पैसा। तो buy above, buy at open price, open price पे कल बाय करने का ट्राई करना है, जो भी ओपन प्राइस होता है, लेकिन आपको वो भी ध्यान में रखना है बाईस सौ सत्ताईस प्लस एक वन परसेंट, यानी कि स्टॉक बाईस सौ चालीस के ऊपर ओपन होता है तो आप अवॉइड भी कर सकते हो, नॉर्मली नहीं होता लेकिन होता है तो आप अवॉइड कर सकते हो, या तो फिर थोड़ा नीचे आए तो तब बाय करने का ट्राई कर सकते हो। नीचे में कहीं पे भी आप बाय कर सकते हो, तो बाईस सौ सत्ताईस के आसपास ओपन होता है तो बाय कर सकते हो। स्टॉप लॉस लगाना ग्यारह सौ अस्सी का, वो भी ध्यान में रखना, ग्यारह सौ अस्सी यानी कि ये जो रिटेस्ट कैंडल का लो रहेगा वो आपका स्टॉप लॉस हो जाएगा। ऊपर की साइड बहुत अच्छी रैली स्टॉक दिखा सकता है, तेरह सौ, तेरह सौ पचास के लेवल, वो भी एक से सात दिन में स्टॉक दिखा सकता है। DATA PATTERNS स्टॉक का नाम है। तो ये भी price action के हिसाब से इसको बाय करने का ट्राई करना है कल के लिए।
अभी मैं आपको चौथा और आखिरी स्टॉक बताऊंगा जिसका नाम है डेल्टा कॉर्प। डेल्टा कॉर्प एक ऐसा स्टॉक है जो आपको कंडीशनल बाइंग करना है, सीएमपी पे तुरंत बाय नहीं करना। प्रीवियस तीन स्टॉक बताए वो आपको क्या करना है, कल ओपन प्राइस पे ही बाय करना है, लेकिन इसमें आपको कंडीशनल बाइंग करना है, वो भी ध्यान में रखना है। तो स्टॉक का नाम यहाँ पे देख सकते हो, स्टॉक का नाम सॉरी यहाँ पे डेली चार्ट के ऊपर डेल्टा कॉर्प स्टॉक का नाम है। तो इसको बाय क्यों करेंगे, resistance become support, buy on dip with Adx, वो लॉजिक आपको समझा देता हूँ। तो प्रीवियस में आप देखोगे तो स्टॉक यहाँ पे सपोर्ट ले रहा था, यहाँ पे भी सपोर्ट लिया, सपोर्ट उसका ब्रेक डाउन हो गया। तो ये क्या हो गया, पहले सपोर्ट का काम करता था, अभी यहाँ पे रिजेक्शन का काम करेगा ये एरिया। तो स्टॉक ने यहाँ पे रिजेक्शन लिया, उसके बाद यहाँ पे भी गया, रिजेक्शन लिया, फाइनली breakout देके ऊपर क्लोज दिया, उसके बाद यहाँ पे रिटेस्ट करने आए। तो अभी जैसा कि यहाँ पे सपोर्ट एरिया था, यहाँ पे रिजेक्शन एरिया हो गया था, उसके बाद फिर से यहाँ पे फिर से सपोर्ट एरिया हो गया। तो रेसिस्टेंस बिकम सपोर्ट आप बोल सकते हो, क्योंकि ये स्टॉक का सप्लाई जोन था। एक कैंडल ने क्या किया, breakout दिया, उसके बाद रिटेस्ट करने नीचे आया, फिर से स्टॉक बार बार ऊपर ही जा रहा है और न्यू हाई बनाया यहाँ से ऊपर। तो ये आपका क्या हो गया, डिमांड जोन हो गया, पहला रीजन। दूसरा रीजन आप ध्यान से देखोगे तो स्टॉक डेली चार्ट में यहाँ पे सपोर्ट ले रहा था, ट्रेंड लाइन का यहाँ पे भी सपोर्ट ले रहा था, और यहाँ पे भी आज देखोगे तो ट्रेंड लाइन के सपोर्ट के आसपास क्लोज दिया है, यानी कि ट्रेंड लाइन के ये रेड कैंडल ने सपोर्ट लिया और आज की कैंडल जो सपोर्ट कैंडल है उसका हाई ब्रेक नहीं कर पाए। तो आपको ध्यान से देखना है कि जैसे ये सपोर्ट कैंडल है, ये रेड कैंडल आपको दिख रही है, उसका हाई ब्रेक होता है तभी आपको बाय करना है। और अपना मेन ये सेटअप जैसे कि Adx की वैल्यू 25 के ऊपर है और williams are की वैल्यू माइनस अस्सी है, तो वो क्या इंडिकेट करता है कि स्टॉक का क्या हो सकता है, लास्ट स्विंग हो सकता है। स्टॉक यहाँ से रिवर्स मार के ऊपर जाने के लिए रेडी है, लेकिन अपने को कंफर्मेशन के लिए वेट करना है, क्योंकि ये जो सपोर्ट कैंडल लिया उसका आज हाई ब्रेक नहीं किया, तो जैसा ही हाई ब्रेक वो पहले होता है तो स्टॉक में फिर से ऊपर की साइड रैली दिखा सकता है। अगर लो ब्रेक होता है तो वो अपना इनवैलिड सेटअप में काउंट करेंगे। तो सीएमपी कितना है डेल्टा कॉर्प का अभी 211.4 है, तो अभी आपको तुरंत बाय नहीं करना, 216 का वेट करना है, 216 के ऊपर बाय करना है, तब आप 208 का स्टॉप लॉस लगाओगे। अगर समझो कि क्लोजिंग प्राइस अभी 211.4 है, अगर स्टॉक 208 के नीचे पहले ट्रेड करता है तो आपका क्या हो जाएगा, इनवैलिड सेटअप हो जाएगा, वो भी ध्यान में रखना है। अगर 216 का लेवल पहले क्रॉस करेगा तो स्टॉक में 225 और 230 के लेवल बहुत इजीली दिखा सकता है, टाइम पीरियड लग सकता है एक से सात दिन का। तो ये आपको कैसे बाय करना है, रेसिस्टेंस बिकम सपोर्ट है, buy on dip with Adx है और ट्रेंड लाइन का भी अच्छे से सपोर्ट यहाँ पे ले रहा है। तो बहुत हाई चांस है कि स्टॉक का लास्ट स्विंग हो सकता है, स्टॉक यहाँ से रिवर्स मार के ऊपर जाने के लिए रेडी है। तो ये अपना चौथा स्टॉक हो गया जो प्योरली price action के हिसाब से मैंने आपको बताया, लेकिन ये आपको पता ही है कि अपना जो एनालिसिस होता है एकदम एक्यूरेट होता है और बहुत अच्छे से काम करता है। मेन आपको क्या करना है, डिसिप्लिन के साथ होल्ड करना है और जो लेवल दिया उसके हिसाब से बाय और सेल करना है, वो भी आपको ध्यान में रखना है।
तो गाइज आज की वीडियो में आप देखोगे तो मैंने आपको चार स्टॉक बताए। पहला स्टॉक का नाम है BEL, दूसरा स्टॉक है GMM PFAUDLER, तीसरा स्टॉक है डेटा पैटर्न जो आपको ओपन प्राइस में तीनों बाय करना है, और डेल्टा कॉप है जो आपको कंडीशनल बाइंग करनी है 216 के ऊपर। तो गाइज आज के वीडियो में इतना ही था। वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके जाना और चैनल को सब्सक्राइब करके रख सकते हो। कल है फ्राइडे, फ्राइडे को अपना इंट्राडे का वीडियो नहीं आता क्योंकि सैटरडे संडे मार्केट बंद होता है, लेकिन आपको पता है कि अपने सैटरडे को क्या होता है, मल्टी बैगर स्टॉक के बारे में बताता हूँ। मल्टी बैगर स्टॉक यानी कि तीन से बारह महीने आप अपने पोर्टफोलियो में कोई स्टॉक लेना चाहते हो तो वीकली चार्ट के ऊपर अच्छे से एनालिसिस करके मैं आपको समझाता हूँ। तो सैटरडे को अपने आठ से नौ बजे अर्ली मॉर्निंग में वीडियो आता है मल्टी बैगर का, वो वीडियो मिस मत करना, उसमें बहुत अच्छी रैली देने वाले स्टॉक होते हैं तो बहुत अच्छे से परफॉर्मेंस देते हैं। तो गाइज अभी मिलते हैं डायरेक्ट सैटरडे को मल्टी बैगर स्टॉक में, तब तक थैंक यू, बाय बाय, मिलते हैं मल्टी बैगर में, bye bye, take care. Please video को लाइक करके जाना।